हलो दोस्तों आपको मेरा प्यार भरा नौशकार मैं आपका दोस्त रामदास आज मैं आप लोग को जन्नत की सेर कलने जा रहा हूँ जिसका नाम है मोनो कामना टेमपल और वहां की अद्भूत नजारे देखके आप हैरान रह जाएंगे दुनिया का सबसे बड़ा रोपवे जो की यहां इस्थित है तो आज चलते हैं आप लोग हम नेपाल मनुकामना मंदिर की सेर करा देते हैं और यहां का नजारा अद्भूत है पाहार की चोटियां नदियां तो चलते हैं तो हम चल पड़े हैं गेट क्रास कर लिये हैं और अभी रोपवे के की तरफ चल पड़े हैं और हमारी गाड़ी चलती जा रही है और यह आगया पार्किंग पार्किंग तीसर रुपया प्रति घंटा अधर है यह है रोपवे जो आपको सामरे दिखाई दे रहा है और यह है रोपवे का टिकेट घर यहां सामको टिकेट राप्त होगा यहां पर दिखाई गया है बाइक का 10 रुपया पार्किंग कार का 30 रुपया अब चलते हैं हम रोपवे एक तरफ और हम आ गया है काउंटर पर हमारे टिकेट चेक हो रहा है और हम लोग कार में बैठने जा रहे हैं और बैठ गया हमारी कार चल पड़ी है पहाड़ों की उच्छी उच्छी चोटियों के बीच बीच यह देखिए पहाड से नीचे नदी का नजारा कितना अद्भूत है कितना प्यारा है यह हिमाले को चोटी में चोटियां बहुत ही खुबसूरत पल है तो इस प्रकृति का अनंद लीजिए और इन्जॉय कीजिए यह उच्छे उच्छे पेड़ यह पहाड जहरने कभी आप आये तो बिल्कुल रोपवे से ही आये इसका अनंद ही कुछ और है जो जिन्दगी का असली मज़ा यहीं मिलता है इस रोपवे की कुल लंबाई इस तिन किलोमेटर से उपर है और हम अभी पहुंच चुके हैं अपने गंतब पर इस नजारे को देखके ऐसा लगता है कि जैसे हम मनों चीन में आ गए हैं यह हमारा पहाड के उपर ऐसा नजारा है जैसे लगता है कि हम किसी बहुत बड़े सीटी में आ गए हैं देखिए चारो तरफ दुकाने सजी हुई हैं और हम उनके बीचों बीच सब का नजारा देखते हुए आगे की और बढ़ते जा रहे हैं यह देखिए कितनी अच्छे अच्छे दुकाने सजी हुई हैं यहां बिल्कुल सुच छवाता वरण है यहां किसी पेकार की कोई गंदगी नहीं है बिल्कुल साफ सफाई बिसेश रूप से बाए जाती है तो आगे बढ़ते हैं हम लोग अब सामने मौनकामरा टेंपल का नजारा दिखने लगा है इसकी छटें सोने से जड़ी हुई है जो देखने में कितनी खुश्रत लगता है यह देखिए मंदीर की छट यह देखिए एक घंटे हैं घंटा है बहुत बड़ा घंटा है और आगे बढ़ते हैं यह देखिए मंजारा कितना खुश्रत है चुनरी बदी हुई है और हम आपको पहारों की सेर कराते हैं यहां से यह देखिए यहां से दूर दूर तक हिमाले को चुटती हुई चुटियां ऐसा लगता है जैसे पहार की आसमान को चुट रही हैं यहां से हिमाले बहुत ही नजदीक है यह देखिए कितना अद्बूत नजा रहा है सान वाता वरर यह देखिए चुडियों के चुटियां है तब उतर हैं यहां पर दाने चुबिते हैं चुनिते हैं यह दर बड़ी बड़ी दुकाने सजी हुई हैं अब बर्तनों का वजा रहे हैं यह मिट्टी से बने हुए हैं हम अब वापस लोटते हैं क्योंकि यहां पर कैमरा एलाव नहीं रहता है मंदिल में इसलिए मंदिल में दर्सम करके वापस आ रहे हैं अब कि यह देखें लकड़ी से बने हुए है कि दामान है अब हम आगे हैं काउंटर पर फिर से पुना रोप वेश वापस जाने के लिए कि कि कठ हमारा चेक बड़ा है यह हमारी से बायां के लिए तुपस्तित हैं अब है कार आ गई है हम विराजमान होते हैं और चल देते हैं यह देखें वापस का नजारा देखें कि इतना खुछ फुट रहता है आदो ऐसा लगता है जैसे कि यह जन्नत है यहां से नदियां के दूर से लहराति भी नजर आ रहे हैं यह देखें हमारा कार इस्टिस और हम अपने गंतब की वर पुनह वापस आ गया है फिर हम बाहर आ गया है यहां से कार रिख जाती है और हम फिर पुनह गेट से वापस आते हुए आप सब कभूत बहुत तहने बाद हमारे चनल को लाइक सब्सक्राइब करें तहने बाद